किसी ने बड़ी कमाल की बात लिखी है कि रहने दे उधार एक मुलाकात यूं ही, सुना है उधार वालों को लोग भुलाया नहीं करते। नमस्कार, जय हिंद साथियों। Reet एग्जाम 2021 हेतु सामाजिक अध्ययन की जो अपनी टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज चल रही है, उसके अंदर आज हम बात करेंगे भारत की जलवायु और jalavayu pradesh की। यहाँ से सवालों का संकलन होगा, तो वीडियो को लाइक कर दें, आप शेयर कर दें, और पहली बार आए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लेना। प्रारंभ करते हैं भारत की जलवायु से जुड़े हुए सवालों का। पहला सवाल है, किसी स्थान की वायुमंडलीय दशा के कुछ समय के सम्मिलित रूप को रिक्त स्थान कहते हैं। मौसम, ऋतु, जलवायु या इनमें से कोई नहीं। तो क्या कहा जाता है? उत्तर हो जाएगा ए, मौसम कहा जाता है कुछ समय के सम्मिलित रूप को किसी स्थान की। वहीं हम व्याख्या में बात करें तो वहीं वायुमंडलीय दशा के कुछ महीने के सम्मिलित रूप को कहते हैं ऋतु। कुछ समय को तो सम्मिलित रूप को कहते हैं मौसम, और कुछ महीनों की अगर बात आए तो ऋतु, और वायुमंडलीय दशा के लंबे समय या यूँ कहें कि तीस वर्षों से अधिक के समय को सम्मिलित जो रूप होता है उसको हम कहते हैं वहाँ की जलवायु। अगला सवाल है, मानसून का प्रथम अध्ययन किसने किया? अल मसूदी ने, नासिर ताहिरी ने, अल्बर्ट रोस ने या सदई फारूक ने? उत्तर हो जाएगा अपना ए, अल मसूदी ने किया था प्रथम अध्ययन। ये अरब के भूगोलवेत्ता थे। मानसून शब्द की उत्पत्ति की बात करें तो अरबी भाषा के मौसम शब्द से हुई है, जिसका अर्थ है पवनों की दिशा। पवनों की दिशा का मौसम के अनुसार पलट जाना। भारत की जलवायु को उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु कहते हैं। अगला सवाल है, जलवायु के आधार पर भारत में कितनी ऋतुएं पाई जाती है? तीन, चार, पाँच या छः? उत्तर हो जाएगा अपना ब, चार ऋतुएं पाई जाती है जलवायु के आधार पर। शीत ऋतु, ग्रीष्म, वर्षा और शरद। समभार रेखा की हम बात करें तो समान दाब वाले स्थान को मिलाने वाली रेखा है जो समभार रेखा कहलाती है या कही जाती है। समोच्च रेखाओं की बात करें तो मानचित्र पर समुद्र तल के समान ऊंचाई वाले स्थानों को जोड़ने के लिए खींची गई जो रेखा होती है वो समोच्च रेखा कही जाती है। अगला सवाल है, शीत ऋतु में भारतीय उपमहाद्वीप में निम्न वायुदाब रहता है। इस समय हिंद महासागर की स्थिति रहती है। हिंद महासागर पर उच्च वायुदाब रहता है, हिंद महासागर पर निम्न वायुदाब रहता है, केवल ए या केवल ब। यहाँ पर अपना उत्तर हो जाएगा स, केवल ए। व्याख्या में देखिए, क्योंकि शीत ऋतु में सूर्य के दक्षिणायन दक्षिणायन होने के कारण भारत के उत्तर पश्चिम में तापमान है जो कम हो जाता है, जबकि हिंद महासागर में तापमान है जो अधिक हो जाता है। और शीत ऋतु में पवनें हैं जो स्थल से जल की ओर चलती है, जिन्हें शीतकालीन मानसून, उत्तरी पूर्वी मानसून या फिर लौटता हुआ मानसून कहते हैं। अगला सवाल है, मावठ एक शीतकालीन वर्षा उत्तरी पश्चिमी भाग में इसका उद्गम होता है। मावठ एक शीतकालीन वर्षा है, इसका उद्गम होता है कैस्पियन सागर से, भूमध्य सागर से, दोनों या दोनों ही नहीं। उत्तर हो जाएगा से दोनों, इसमें कैस्पियन सागर और भूमध्य सागर। व्याख्या देखिए, उत्तरी भारत में पाँच सेंटीमीटर तक मावठ वर्षा होती है। इस मावठ का संबंध जो है मानसून से नहीं है। यह मावठ रबी की फसलों हेतु अनुकूल है और इसे गोल्डन ड्रॉप भी कहा जाता है, गोल्डन ड्रॉप। अगला देखिए, दक्षिण भारत में गर्म व शुष्क पवनों तथा दक्षिणी पूर्वी आर्द्र समुद्री पवनों से तूफानों की उत्पत्ति होकर वर्षा होती है, ये कहलाती है आम्र वर्षा, मैंगो शावर, मैंगो शावर, दोनों या ऑरेंज शावर। उत्तर हो जाएगा स, आम्र शावर, माफ कीजिएगा, आम्र वर्षा या फिर मैंगो शावर। व्याख्या देख लीजिए, कर्नाटक में इन तूफानों से होने वाली वर्षा को चेरी ब्लासम या फूलों की बौछार कहते हैं। झारखंड में हम नार्वेस्टर या कालवैसाखी कहते हैं और असम में है जो टी शावर या बारदोली छिड़ा कहा जाता है। और इस वर्षा से उत्तर भारत में नुकसान होता है व दक्षिणी भारत में इसका फायदा होता है। व्याख्या देखिए, अगला सवाल देखिए, भारत में सबसे पहले मानसून है जो कहाँ प्रवेश करता है? अंडमान निकोबार में, मुंबई, केरल या दिल्ली?
तो उत्तर हो जाएगा ए, अंडमान निकोबार। अगला देखिए, भारतीय मानसून को कितनी शाखाओं में बांटा गया है? तीन, चार, पाँच या दो? उत्तर क्या हो जाएगा? द, दो शाखाओं में बांटा गया है। अरब सागर की अरब सागर की शाखा और दूसरी है बंगाल खाड़ी मानसून। अगला सवाल देखिए, जब मानसून अरब सागर से प्रारंभ होकर भारत के पश्चिमी घाट से टकराकर पश्चिमी तट पर मूसलाधार वर्षा करता है, जिसे कहते हैं मानसून प्रसार, मानसून का प्रस्फुटन, मानसून का जमाव या फिर मानसून वर्षा। वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया तो ज़रूर कर दें आप। उत्तर हो जाएगा ब, मानसून का प्रस्फुटन। व्याख्या देखिए आप, इस शाखा से सर्वप्रथम प्रत्येक वर्ष एक से पाँच जून के मध्य त्रिवेंद्रम, केरल का जो मालाबार तट है, से अरब सागर के बादल भारत में प्रवेश करते हैं और मानसून की यही शाखा यहीं पर सर्वप्रथम जो वर्षा करती है। अगला देखिए, तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश में ग्रीष्मकालीन मानसून से वर्षा नहीं होती है क्योंकि बंगाल की खाड़ी के मानसून की शाखा की आर्द्रता यहाँ ख़त्म हो जाती है। बंगाल की खाड़ी के मानसून की शाखा इस तरफ से नहीं निकलती है, केवल ए या फिर केवल ब। तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पर अपना स, केवल ए हो जाएगा। तो इसमें देखिए बंगाल की खाड़ी के मानसून की शाखा की आर्द्रता यहाँ ख़त्म हो जाती है। अगला सवाल अपना, मानसून द्वारा लाई गई कुल आर्द्रता का भारत में कितना प्रतिशत अरब सागर से प्राप्त होता है? पैंसठ प्रतिशत, साठ, पैंतीस या फिर पैंतालीस। तो यहाँ पर अपना उत्तर हो जाएगा ए, सिक्सटी फाइव परसेंट। और बंगाल की खाड़ी से प्राप्त आर्द्रता की हम बात करें तो वो हो जाएगा पैंतीस। ठीक है, अरब सागर से पैंसठ और बंगाल की खाड़ी से पैंतीस। अगला सवाल देखिए, किस ऋतु को किस ऋतु को मानसून का प्रत्यावर्तन काल या लौटते हुए मानसून का काल कहते हैं? शीत, ग्रीष्म, शरद या फिर वर्षा।
उत्तर हो जाएगा स शरद। देखिए, इस ऋतु में सूर्य दक्षिणी गोलार्ध में सीधा चमकता है, अतः तिब्बत पठार पर उच्च वायुदाब तथा हिंद महासागर में निम्न वायुदाब होता है और इस समय पवनें पठार से महासागर की ओर चलती है उत्तरी पूर्वी दिशा में, तो इसे उत्तरी पूर्वी मानसून भी कहते हैं, जिससे तमिलनाडु के कोरोमंडल तट व श्रीलंका के श्रीलंका के तटीय भागों में ये वर्षा होती है। अगला सवाल है, कोपेन ने भारत के तापमान व वर्षा के आधार पर जलवायु प्रदेशों को कितने भागों में बांटा है? उत्तर हो जाएगा स आठ भागों में बांटा है। ये कोपेन का नीचे वर्गीकरण है। देखिए, ए डब्ल्यू यानी उष्णकटिबंधीय सवाना तुल्य प्रदेश, ए डब्ल्यू उष्णकटिबंधीय सवाना तुल्य प्रदेश। ए एम डब्ल्यू उष्णकटिबंधीय मानसून तुल्य जलवायु प्रदेश। ए एस की बात करें तो उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु प्रदेश, इनको तो आपको रटना ही पड़ेगा, याद ही करना पड़ेगा। बी एस एस डब्ल्यू अर्ध शुष्क स्टेपी तुल्य जलवायु प्रदेश। बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू उष्ण मरुस्थलीय जलवायु प्रदेश। सी डब्ल्यू जी मध्य तापीय या गंगा तुल्य जलवायु प्रदेश। अगला है अपना डी एफ एस शीतल आर्द्र जाड़े की जलवायु प्रदेश और ई है ध्रुवीय या पर्वतीय जलवायु प्रदेश। अगला सवाल है, ए डब्ल्यू प्रदेश का विस्तार है संपूर्ण प्रायद्वीपीय पठार भाग, कोंकण व मालाबार तट, कोरोमंडल तट, इनमें से कोई नहीं। उत्तर हो जाएगा ए, संपूर्ण प्रायद्वीपीय पठारी भाग। व्याख्या में देख लीजिए, यहाँ उष्ण व आर्द्र जलवायु पाई जाती है। यहाँ केवल गर्मी में ही वर्षा होती है। ए एम डब्ल्यू इसके विस्तार की बात करें तो इनका विस्तार कोंकण व मालाबार तट है। यह उष्ण आर्द्र व मानसूनी जलवायु है। ए एस के विस्तार की बात करें तो कोरोमंडल तटीय भाग। बी एस एस डब्ल्यू की बात करें तो पूर्वी राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली ये क्षेत्र में विस्तार विस्तारित है इसका भाग।
बी डब्ल्यू एस डब्ल्यू की बात करें तो पश्चिमी राजस्थान, सी डब्ल्यू जी की बात करें तो गंगा मैदान या उत्तर भारत का मैदान। तो ये थे आज के इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट सवाल। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा।